वाला चैप्टर हमने स्टार्ट करा है आज, जो हम jkssb या jkp की बात कर लो, कांस्टेबल की Classes हम स्टार्ट कर चुके हैं। तो वहाँ पर आज जो सीक्वेंस थी टॉपिक उसमें हमारा जो आज का टॉपिक रहने वाला है वो है vitamins वाला। विटामिन कह लो, विटामिन कह लो, एक ही बात रहने वाली है। तो यहाँ पर विटामिन को लेकर जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, हम आज की इस वीडियो में वो सभी डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को एंड तक देखना है। आज हमारी इस सीरीज़ का Day 6 रहने वाला है। इससे पहले की वीडियोज़ नहीं देखी है तो आपने Defence and SSC Exam पर विजिट करें, जहाँ पर अभी आप ये वीडियो देख रहे हो। यहाँ पे प्लेलिस्ट वाला सेक्शन देखने को मिलेगा। आप उस प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाओगे तो एक प्लेलिस्ट आपको देखने को मिलेगी General Knowledge के नाम से। जैसे यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा General Knowledge jkssb jkp, वहाँ पर वीडियोस ऑलरेडी अवेलेबल है पहले वाली, आप वो वाली वीडियोस भी जाके देख सकते हो। स्टार्ट करेंगे आज की इस वीडियो को। सबसे पहले हम आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है डायरेक्टली कि आपको ऑप्शन दे दिया जाएगा, आपको बोला जाएगा बताओ इनमें से कौन से विटामिन है जो वाटर सोल्यूबल है या इनमें से कौन से विटामिन है जो फैट सोल्यूबल है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि water soluble vitamins कौन सी हैं और Fat soluble vitamins कौन सी हैं। उससे भी पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो vitamins हैं वो हम कौन से कौन से विटामिन के बारे में पढ़ा करते हैं। हम पढ़ते हैं ए विटामिन, बी, सी, फिर डी, फिर ई और फिर के। ये जो विटामिन बी है, विटामिन बी के अंदर भी कई तरह के vitamins आपको देखने को मिलती हैं। अब आप बोलोगे A B C D E F G H I ये सब क्यों नहीं रहा? क्योंकि एक प्रॉपर डेफिनेशन होती है विटामिन से, क्राइटेरिया होता है, उसके अंदर जो फॉल करता है हम उसी को विटामिन कहकर निकलते हैं ना। तो जो उस क्राइटेरिया को फुलफिल करता है वही वाले vitamins, इसलिए हम इन्हीं vitamins के बारे में पढ़ते हैं। अब इनमें से कौन सी जो वाटर सोल्यूबल यानी कि जो वाटर में सोल्यूबल आराम से आराम से मिल जाती है, और एक फैट सोल्यूबल जो फैट में आराम से मिल जाती है, आपसे इस तरह से पूछा जाता है। तो इनमें से पूछा जाएगा इनमें से कौन से विटामिन के बारे में आपको पता होना चाहिए। शॉर्ट ट्रिक आपके सामने लिखी हुई है, water soluble vitamin दो ही हैं, एक है बी और एक है सी। बी कॉम्प्लेक्स मतलब बी में जितने भी vitamins आती हैं, बी वन बी टू में आने वाले टाइम में पढ़ेंगे, वो सारी वाटर सोल्यूबल हैं। कौन सी कौन सी? विटामिन बी और विटामिन सी। अब कैसे याद करोगे? वाटर सोल्यूबल की बात करें ना, तो वाटर मतलब डब्लू, डब्लू से वाटर हो गया, और विटामिन बी की हम बात कर रहे हैं और विटामिन सी की हम बात कर रहे हैं। तो water soluble vitamin कौन सी है? बी और सी। जब आप साइंस पढ़ते हो, आप R B C W B C सुनते हो ना, red blood cell white blood cell, तो वही वाइट ब्लड सेल की ट्रिक से आप याद करना, डब्ल्यू बी सी आप याद करना। तो वाटर में कौन सा सोल्यूबल है? बी सी है, जो बाकी बच गए वो सारे फैट सोल्यूबल हो जाएंगे। तो इस तरीके से कवर कर सकते हो। तो बच गए कौन से जो फैट सोल्यूबल हो जाएंगे? अब हमारे पास जो बचते हैं फैट सोल्यूबल, विटामिन ए बच गया, डी बच गया, ई बच गया, के बच गया, सारे क्या हो जाएंगे? सारे फैट सोल्यूबल हो जाएंगे। इसको भी याद आप ट्रिक कर सकते हो, कीड़ा ट्रिक आती है, के ई डी ए है ना, के ई डी ए कीड़ा। आप इस ट्रिक से भी फैट सोल्यूबल को याद कर सकते हो। आप चाहे कीड़ा याद रखो चाहे डब्ल्यू बी सी याद रखो, कुछ भी याद रखो, बट याद रखना एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। तो water soluble vitamin कौन से वो समझ आ गया, फैट सोल्यूबल विटामिन कौन से वो आपको समझ आ गया। अगर समझ आ गया आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ से दूसरा क्वेश्चन आप इस टॉपिक से क्या बनता है कि बताओ कौन से विटामिन का केमिकल नेम क्या है, आपसे ये पूछ लेगा ना। तो विटामिन ए का केमिकल नेम होता है रेटिनोल, विटामिन बी का होता है थायमाइन, विटामिन सी का होता है एस्कॉर्बिक एसिड। अब विटामिन बी थायमाइन बोल रहा हूँ, बी मतलब बी वन, क्योंकि इसमें B two, B three, B five और भी कई सारे आते हैं, वो आपको नेक्स्ट स्लाइड में मिल जाएंगे, बट फिलहाल हम बी मान के चलेंगे, बी वन बोलो बी बोलो एक ही बात है। तो विटामिन ए का नाम है रेटिनोल, बी का नाम है थायमाइन, सी का नाम है एस्कॉर्बिक, डी का नाम है कैल्सीफेरोल, ई का टोकोफेरोल और के में दो vitamins आते हैं, हम डिस्कस कर लेंगे। और इनका पीडीएफ जो पुराने पीडीएफ हैं वो भी आपको टेलीग्राम पर मिले हैं, इसका पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम ज्वाइन कर लो Defence SSC Exam के नाम से, कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर ज्वाइन कर लेना। कभी भी रिवाइज करना पड़े, बार बार वीडियो को स्किप करना चाहते हो, बार बार वीडियो नहीं देखना चाहते हो, पीडीएफ से पढ़ना चाहते हो, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। तो और एक बात क्लियर करना चाहूँगा, याद है बच्चे बोलते हैं पीडीएफ नहीं मिल रहा, आप वहाँ पे फाइल्स वाले सेक्शन में तो सारे पीडीएफ वहाँ पर मिल जाते हैं, ठीक है। आप कैसे याद करोगे ये समझ लो। यहाँ पे विटामिन ए है रेटिनोल, विटामिन बी है थायमाइन, सी है एस्कॉर्बिक एसिड। ये नाम आप चार पांच बार पढ़ोगे तो आपको समझ आ जाएगा, हाँ retinol, thiamine, ascorbic acid. Trick के लिए क्या करना है, पहले सीक्वेंस चलते हैं, विटामिन ए, बी और सी, पहले इन तीनों को कवर करते हैं। कैसे याद रखोगे, विटामिन ए में आर से स्टार्ट हो रहा है रेटिनोल, बी में टी से स्टार्ट हो रहा है थायमाइन, सी में एस्कॉर्बिक एसिड आ रहा है, ए आ रहा है, तो क्या बन गया रट्टा, है ना। विटामिन को रट्टा, रट्टा बोलते हैं क्रैमिंग करने को ना, तो रट्टा मार लो अगर आपको vitamins याद करना है, vitamins याद करें तो रट्टा मार लो, क्रैमिंग कर लो इस तरह से। तो आर टी ए आप ये याद कर लेना, ए से रेटी, आर से रेटिनोल, टी से थायमाइन, ए से एस्कॉर्बिक एसिड, ऐसे बन जाएगा। टी से थायमाइन भी है, टोकोफेरोल भी है, तो याद रहे यहाँ पे थायमाइन की बात करी जा रही है। तो पहले आपने आर टी ए इस तरह से याद कर लिया। उसके बाद विटामिन डी में है कैल्सीफेरोल, है ना, विटामिन डी में आपको कैल्सीफेरोल देखने को मिल रहा है यहाँ पर, तो ये कैसे याद रखोगे, विटामिन डी है और सी से कैल्सीफेरोल है। अगर आप आर टी ए पहले आपको याद रखना, अगर आप रट्टा मारोगे तभी आप डी सी बनोगे, ऐसे डी सी नहीं बनने वाले। तो रट्टा मारोगे तभी डीसी बनोगे। तो विटामिन डी का क्या हो गया, विटामिन डी का कैल्सीफेरोल हो गया। तो ये चार विटामिन आपने इस तरह से याद कर ली। आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हो, बिना ट्रिक के भी याद कर सकते हो, कोई बड़ी प्रॉब्लम, कोई बड़ा पहाड़ नहीं है, ये आप आराम से याद कर सकते हो, बट फिर भी इनको ज़रूरत पड़ती है, उनके लिए मैं शेयर कर रहा हूँ। फिर ई से आता है टोकोफेरोल और के से देखो के में क्या होता है, के में कई बार आप अगर एग्जाम देने जाओगे, Competitive exams दोगे, जनरली एसएससी के एग्जाम दोगे, कभी फिलिक्विन बोल देगा, कभी ये फाइटोला नाम दे देगा, कभी मेनाक्विनोन बोल देगा। तो ये सारे विटामिन के के अंडर आते हैं, क्योंकि विटामिन के भी दो तरह का है, vitamin K one, K two. K one के ये सारे नाम है, के टू के सारे नाम है। तो इनमें से कोई भी नाम अगर आपके एग्जाम में आ जाए तो वो विटामिन के का रहने वाला है, ठीक है। तो इस तरह से कवर कर लेना। तो ये जो विटामिन ए से लेकर के तक आपको समझ आएगा कैसे याद करना है, किस तरह की प्रॉब्लम आप यहाँ पर नहीं फेस कर रहे होगे। उम्मीद करता हूँ बस वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। एक बार फिर से बता दूँ, मैंने बोला रट्टा मारना है तभी डीसी बनोगे, बाकी ई और के का आप अपने हिसाब से देख लो कैसे कवर करना है। अब विटामिन बी की मैं बात करता, विटामिन बी क्या है, कॉम्प्लेक्स है, उसमें कई सारे vitamins आपको देखने को मिलेंगे। उसमें आपको जैसे विटामिन ए देखने को मिलेगा, बी टू, बी वन देखने को मिलेगा, बी टू है, बी थ्री है, बी फाइव है, B six, B seven, B nine, B twelve, इतने सारे vitamins आपको देखने को मिल रहे हैं। तो ये कैसे याद करोगे, बी वन होता है थायमाइन, बी टू होता है रिबोफ्लेविन, बी थ्री, बी वन तो हमने आपको करवा दिया थायमाइन वाला, तो उसमें ज़रूरत नहीं आपको कवर करने की। तो बी टू में रिबोफ्लेविन, बी थ्री में नियासिन, बी फाइव में पैंटोथेनिक एसिड, बी सिक्स में है पायरिडॉक्सिन, बी सेवन में बायोटिन, बी नाइन में फॉलिक एसिड, बी ट्वेल्व में कोबालामिन है। अब ये कैसे याद करोगे बी वाले, इसकी एक अलग से ट्रिक बनी है। देखो अगर आपको ट्रिक ठीक लगेगा तो याद करना, नहीं लगेगा तो छोड़ देना। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बी टू, बी टू से क्या बनता है, बी टू बनता है। तो यहाँ पे रिब है और ऑफ है ना, तो मैंने कहा कि बी टू की जो रिब है वो ऑफ हो गई। तो बिट्टू की, बिट्टू, बी टू मतलब बिट्टू नाम किसी का ले सकते हो। बिट्टू के साथ क्या हादसा हुआ, बिट्टू की जो है वो रिब ऑफ, रिब खराब हो गई उसकी, बिट्टू की रिब ऑफ हो गई। तो इस तरह से रिब ऑफ से रिबोफ्लेविन बना देना। फिर हुआ क्या, क्यों हुआ, बी थ्री, बी थ्री में तीन आ रहा है, तो तीन बार N I A C I N niacin, मतलब नया सीन क्रिएट किया, तीन बार उसने नया सीन क्रिएट किया। जब बिट्टू की रिब ऑफ हो गई तो उसने तीन बार नए सीन क्रिएट किए, तो नए सीन से नियासिन आप बना सकते हो। तो बिट्टू की रिब ऑफ हो गई, उसने तीन बार नए सीन क्रिएट करे। ये आपको समझ आ रहा है। तो ये मैंने आपके सामने आपके लिए पीडीएफ में लिखा भी है ट्रिक, लास्ट में लगे अगर आप देखोगे आपको इजीली याद हो जाए, कोई प्रॉब्लम वगैरह ना फेस करो। मैंने कहा बिट्टू की रिब ऑफ हो गई, बिट्टू ने तीन नए सीन क्रिएट किया। वो नए तीन नए सीन क्या क्रिएट किए, पहला है उसने पांच बार अपनी पैंट में एसिड डाल दिया। पहला सीन समझो क्या है कि उसने पांच बार अपनी पैंट में एसिड डाल दिया। दूसरा सीन क्या है, छः बार उसने प्यार किया। सातवां सीन क्या है, उसने बायो पढ़ना स्टार्ट कर दी। ये तीन सीक्वेंस आपको समझ आ गई। एक बार फिर से रिवाइज कराऊंगा। बिट्टू की रिब ऑफ हो गई थी, उसने तीन नए सीन क्रिएट किए। तीन नए सीन क्रिएट क्या किए, पहला सीन उसने क्रिएट किया कि पांच बार पैंट में एसिड डाल दिया, छः बार उसने प्यार किया, सात बार उसने बायो पढ़ना स्टार्ट कर दी। तो इस तरीके से आप ये कवर कर सकते हो। बाकी विटामिन बी नाइन की बात करेंगे, फॉलिक एसिड होता है, बड़ा ज़रूरी होता है लड़कियों के लिए ये वाला। और विटामिन बी ट्वेल्व की बात करेंगे, कोबालामिन देखने को मिल रहा है। आप ये आप जैसे मर्जी करो, आपकी अपनी मर्जी है ना। तो एक और दो कोबरा आ गए थे, जैसे मर्जी ठीक लगता है वैसे कवर कर लो। तो फिर आप फिलहाल जो है विटामिन, हमने जितने भी इंपॉर्टेंट विटामिन थे उसके नाम भी याद कर लिए, उनके जो Chemical Names है वो सारे कवर कर लिए। उम्मीद करते हैं यहाँ पे किसी तरह की प्रॉब्लम आपको नहीं आ रही होगी। आगे चलते हैं। बाकी आपको फिर से बोलना चाहूँगा Jk latest info के नाम से हमारे सोशल मीडिया हैंडल से कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट हो तो आपको यहाँ पर मैं शेयर करता रहता हूँ। अभी तक फॉलो नहीं करा यहाँ पे जाके फॉलो करना। हमारा दूसरा YouTube Channel भी है जहाँ पर आप बेसिक रीजनिंग, बेसिक मैथमेटिक्स वगैरह सब कुछ पढ़ना चाहते हो, वहाँ पे जाके भी पढ़ सकते हो। बाकी JKP Constable का कोर्स हमारी एप्लीकेशन ए के एस classes पर भी चल रहा है और डायरेक्ट कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो उसका लिंक आपको वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। प्ले स्टोर में एप्लीकेशन मिलेगी, इस तरह से ब्लैक कलर का आइकन होगा, ऊपर येलो कलर से लिखा होगा, आप जाके वहाँ पर भी डाउनलोड कर सकते हो। डायरेक्ट लिंक आपको कमेंट सेक्शन मिलेगा, वहाँ पर जाके भी ज्वाइन कर सकते हो। टेस्ट वहाँ पे प्रॉपर मैनर में चलते जा रहे हैं, सिलेबस ऑलमोस्ट रेगुलर बेसिस पे वहाँ पे कवर होता जा रहा है। फास्ट वे में चलो जल्दी से कवर करना चाहते हो जाके कोर्स को ज्वाइन कर लो, नहीं करना चाहते तो आप यहाँ से भी पढ़ सकते हो।
फिलहाल आगे चलते हैं, अब और क्या रहने वाला है। विटामिन हमने पढ़ लिया, फैट सोल्यूबल कौन सा है, वाटर सोल्यूबल कौन सा, केमिकल नेम पढ़ लिए। अब deficiency disease से भी एग्जाम में क्वेश्चन आते रहते हैं, किस विटामिन की डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज़ होती है। जैसे विटामिन ए की डेफिशिएंसी होगी, है ना, तो आप दोनों में से कोई भी स्लाइड कवर कर लो। कई बार लॉस ऑफ विजन आता है, कई बार नाइट ब्लाइंडनेस आता है, तो विटामिन ए की कमी होगी तो क्या हो जाएगा, नाइट ब्लाइंडनेस, है ना, तो यानी कि लॉस ऑफ विजन। तो कोई अंधा ही हो, मैं मैं इस तरह से याद कराता हूँ कि विटामिन ए के deficiency disease क्या है। किसी में विटामिन ए यानी कि ए पहला अल्फ़ाबेट होता है, मतलब वो अंधा ही होगा जिसको ए ही नहीं दिख रहा है ना, जिसको ए नहीं दिख पा रहा वो अंधा हो गया होगा, तो अंधा मतलब ब्लाइंडनेस, तभी विटामिन ए में नाइट ब्लाइंडनेस आपको देखने को मिल रहा है। फिर विटामिन बी में बेरी बेरी आ जाता है। विटामिन बी में क्या आता है, beri beri, B for beri beri आपको देखने को मिल रहा है। एक सेकेंड, तो चलिए हम यहाँ पे विटामिन की deficiency disease कवर कर रहे थे। तो मैं आपको बता रहा था कि विटामिन ए की अगर कमी हो जाएगी तो नाइट ब्लाइंडनेस वो अंधा ही होगा जिसको ए भी नहीं दिख रहा है ना। तो फिर विटामिन ए से नाइट ब्लाइंडनेस आपने आराम से कवर कर लिया। फिर बी से आपको बताया बेरी बेरी, है ना, बी से क्या बताया आपको, बेरी बेरी, तो बी से बेरी बेरी समझ सकते हो, बी फॉर बेरी बेरी, तो वहाँ पे भी किसी तरह की प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। तो ए से आएगा नाइट ब्लाइंडनेस और बी फॉर बेरी बेरी, तो इसमें भी कोई डिफिकल्टी नहीं है। हम पढ़ रहे हैं deficiency disease, किस विटामिन की कमी होगी तो कौन सी डिजीज़ सामने आती है। फिर विटामिन सी में स्कर्वी आ रहा है ना, तो सी आपको स्कर्वी में सी देखने को मिल रहा है, कर्वी, सी से कर्वी बनता है तो स्कर्वी आप वहाँ से बना देना, इस तरह से याद कर लोगे। विटामिन डी का होता है रिकेट्स, विटामिन डी का क्या बताया मैंने, रिकेट्स बताया, तो रिकेट्स का आप बना सकते हो टिकट, तो दो टिकट चाहिए, डी फॉर दो, दो टिकट्स चाहिए, इस तरह से विटामिन डी को भी कवर कर सकते हो। एक बार रिवाइज करवाऊंगा, विटामिन ए का बताया नाइट ब्लाइंडनेस, बी का बताया बेरी बेरी, सी का बताया स्कर्वी और डी का बताया आपको रिकेट्स। इस तरह से आपने ये विटामिन कवर कर ली। फिर उसके बाद अगर हम ई की तरफ जाएंगे तो ई में आपको देखने को मिलता है लेस फर्टिलिटी, और उसके बाद के की बात करेंगे तो विटामिन की ई की अगर हम बात करेंगे तो ई में लेस फर्टिलिटी, लेस फर्टिलिटी की प्रॉब्लम आती है, और विटामिन के में clotting, non clotting of blood, clot नहीं बन पाता। तो विटामिन के है, है ना, के है और के से ही क्लॉट भी बनता है, आप के एल ओ टी क्लॉट भी बना सकते हो। तो विटामिन के से क्लॉटिंग ऑफ ब्लड वाला ट्रिक आप याद कर लेना। इस तरीके से आप सारा पोर्शन आराम से कवर कर सकते हो। एक बार फिर से रिवाइज करवा दूं तो ए के मतलब नाइट ब्लाइंडनेस, बी से बेरी बेरी आता है, सी से स्कर्वी आ जाएगा, डी में रिकेट्स आ जाएगा। फिर वो ई का लेस फर्टिलिटी बताया और के का आपको मैंने बताया कि नॉन क्लॉटिंग ऑफ ब्लड, इस तरह से आप याद कीजिएगा। हालांकि यहाँ पे कुछ अलग तरीके से लिखा हुआ है, लेकिन आप नॉन क्लॉटिंग ऑफ ब्लड इस तरह से कवर कर लेना। अब जैसे विटामिन ए में नाइट ब्लाइंडनेस में loss of vision, poor vision आपको देखने को मिल रहा है, बेरी बेरी में मसल्स वीक हो जाएंगे, कम थकावट वगैरह हो गई, स्कर्वी में ब्लीडिंग गम्स होता है, कई बार एग्जाम में स्कर्वी बोल देता है, कई बार ब्लीडिंग गम्स की प्रॉब्लम शेयर कर देता है, तो कुछ भी होगा आपने वो देख लेना। रिकेट्स मतलब बोन्स की प्रॉब्लम आ जाती है, तो ऐसे भी पूछ सकते हैं एग्जाम में, ऐसे भी पूछ सकता है, किसी भी तरह से पूछेगा आपको कवर करना पड़ेगा। वैसे विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और deficiency disease आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। बी वन बेरी बेरी आपको बता ही दिया है, बाकी बी टू में क्या है, बी थ्री में क्या है, बी फाइव में क्या है, वो सब कुछ आपको सामने स्क्रीन में देखने को मिल रहा है। आप इसे आराम से पढ़िएगा और याद कीजिएगा, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन बनते रहते हैं। इसको छोड़कर जो एक्स्ट्रा टॉपिक ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, कभी कभी बन जाता है, वो आता है कि विटामिन ए किस में देखने को मिलेगी।
विटामिन बी कौन से फूड में होते हैं, विटामिन सी कौन से फूड में होती है। तो ये पोर्शन आप आराम से कवर कीजिएगा, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। फिलहाल इसी के साथ आज के इस वीडियो को एंड करूँगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी, आप वीडियो को शेयर भी करोगे। थैंक यू, जय हिंद। इस तरह की और भी वीडियोस आती रहेंगी। Bye bye.